तो आज हम रिएक्शन करने वाले हैं Feroze Khan के एक इंसिडेंट पर, या कह लो उनके कुछ घरेलू टॉपिक पर, जिसमें बताया जा रहा है कि उन्होंने उनकी वाइफ पर जो है फिजिकली उनको टॉर्चर किया है।
हम्म।
ये फ़ोटोज़ कुछ वायरल हो रहे हैं ट्विटर पे, मैंने देखा था, पर मुझे बिलीव नहीं हो रहा है कि Feroze Khan ऐसा कर सकते हैं। वैसे Feroze Khan के फैंस भी यही बोल रहे हैं कि उनकी वाइफ जो है झूठा इल्ज़ाम लगा रही है उन पर। अब इनमें से सही कौन है गलत कौन है ये तो मुझे मालूम नहीं। वैसे आजकल ऐसा बहुत हो रहा है। अगर हम जॉनी डेप के केस में भी देखें, बाद में वो इनोसेंट प्रूव हो गए थे और उनकी वाइफ ने झूठे इल्ज़ाम लगाए थे उन पे।
हाँ।
अब ये सच है या झूठ, इस पे सनाज बकेट का क्या रिएक्शन है वो हम देखेंगे, साथ में आगे और बातें करेंगे। एंड तक बने रहना। Let's start, here we go.
Go.
देखो भाई, मेरा दिमाग ना वैसे ही बहुत छोटा सा है। मेरा आईक्यू तो मुझे लगता है पहले कोई ट्वेंटी पॉइंट्स थे और अब जब से मेरे सामने Feroze Khan की जख्मी एक्स वाइफ आती है ना, तो मेरे
Ex wife,
ex वाइफ है।
IQ के पॉइंट्स ना और ही ज्यादा ड्रॉप हो जाते हैं। मुझे लगता है कि इस वक्त मेरा आईक्यू ना माइनस टेन तक हो गया होगा। Feroze Khan ऐसा बंदा है जिसकी मुझे आज तक कभी समझ नहीं आई। ये भाई साहब गुलेराना, इश्किया खानी, ए मुश्ते खाक जैसे ड्रामे कर करके ना इस बंदे ने अपनी जिंदगी ही एक्शन मूवी बना ली है।
हम्म।
बीवी को चपेड़े करवाता फिर रहा है, सारी इंडस्ट्रीज के खिलाफ हो गए, लेकिन हेयर मी आउट। तुम्हें पता है ना कि मुझे एक कीड़ा है। आज तक जितने भी जुल्म ज्यादती वाले केसेस हुए हैं ना, मैं दस्ती वीडियो डाली है भाई, मैं मजलूम के साथ खड़ी हुई हूँ, जालिम पर मैंने दोनों हाथों से दोनों पैरों से लानत भेजी है। और ये मेरा एक्सपीरियंस है कि मेजोरिटी ऑफ the times मजलूम सिर्फ खप डालने के लिए ड्रामे कर रहा होता है। अब देख लो, मोहसिन अब्बास हैदर पर भी यही
हाँ।
हम्म।
इल्जाम लगे थे, बाद में वो फिर बेगुनाह भी साबित हो गया, पता चला जी उसकी तो कोई अफेयर शफेयर कुछ था ही नहीं। मीनारे पाकिस्तान वाली खातून ने भी रायता
हाँ, वो तो बहुत
हाँ।
खुद ही फैलाया था।
बड़ा था
समरीन का भी एक केस आया था, बाद में पता चला कि वो खुद ही फ्रॉड निकली थी। अब मैं सच बताऊं ना तो मैं किसी पर भरोसा कर ही नहीं सकती। औरतों ने फेक आंसू बहा बहा के ना अपना एतमाद खुद ही गवा दिया। हालांकि अलीजा ने ना मेडिकल रिपोर्ट्स भी दिखा दी हैं कि उसको कुट पड़ी ही पड़ी है। Feroze Khan के वो सारे फैंस जो उसकी वर्शिप करते हैं वो Feroze Khan को ना डिफेंड कर रहे हैं बगैर पूरी सच्चाई जानते हुए कि भाई वो तो ऐसा कुछ कर ही नहीं सकता। अब मोहब्बत अंधी होने के साथ साथ ब्रेनलेस भी होती है, तो फिरोज के प्यार में फिरोज के फैंस अंधे होके अलीजा को गालियां दे रहे हैं और कह रही हैं कि अलीजा वाकई अगर पिटती रही थी ना तो अब तक चुप क्यों थी, पहले क्यों नहीं इसने बकवास की। अब बात यह है कि भाई ये है तो वो पाकिस्तानी औरत, यहाँ पे हर औरत अपना घर बसाने की कोशिश जरूर करती है, क्योंकि तलाक याफ्ता औरत हमारी कैंसर सोसाइटी में गाली है।
सही।
उसने भी अपना घर बसाने की कोशिश की होगी। हमारे अराउंड अगर उन औरतों को देखा जाए जो कसम से डेली बेसिस पर जूते खाती हैं और जब वो शिकायत अपने मायके लगाती हैं तो उन्हें यही सुनने को मिलता है कि बच्चों के बाद वो ठीक हो जाएगा, उसको ठीक करो, वो सुधर जाएगा, उसको जरा प्यार से समझाओ, वो ठीक हो जाएगा। And I am very sure कि अलीजा को भी ये सब सुनने को मिला होगा। उसने भी मारे खाने के बाद भी उसने कोशिश की होगी कि मैं बस घर बसा लूं, अपना घर बचा लूं, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
भाई। यहाँ पर मैं कुछ कहना चाहूँगा। चलो ठीक है, वो है पाकिस्तानी औरत, और मैं ये यहाँ पर ये भी नहीं कह रहा कि Feroze Khan सही है या उनकी वाइफ सही है या कोई गलत है।
गलत है कुछ भी है हाँ।
लेकिन मुझे ये लगता है यार Feroze Khan जो एक काफ़ी अच्छे घराने से होंगे डेफिनेटली, और काफ़ी वेल एजुकेटेड फैमिली से होंगे।
हाँ।
जाहिर सी बात है उनकी वाइफ भी उन्होंने ऐसे ही सिलेक्ट की होगी, अपनी पसंद से ही शादी की होगी डेफिनेटली।
हाँ।
मतलब ये सेलिब्रिटी तो ऐसा होता ही नहीं कि भाई अरेंज मैरिज करते हैं, तो हाँ, और होते भी बहुत मॉडर्न है।
और होते भी बहुत मॉडर्न है।
तो मुझे यहाँ पर ये केस नहीं लगता कि घर वालों ने ऐसा बोला होगा कि हो जाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा। घर वालों तो ऐसे केस में साथ देते हैं भाई के मॉडर्न फैमिली में स्पेशली ऐसा करते हैं कि नहीं यार अगर ज़्यादा टॉर्चर है तो फिर उसको कंप्लेन करो, बर्दाश्त मत करो, ये वो।
बिल्कुल और मॉडर्न लड़कियां भी देखे कुछ आज की तारीख में कोई भी सहन नहीं करती हैं और हम्म।
और हमने केसेस बहुत सारे देख लिए ना अपने सामने, तो किसी पे बिलीव करना बहुत मुश्किल हो गया है।
बहुत मुश्किल है।
इवन पाकिस्तान में ही हम देखते हो मीनार पाकिस्तान वाला इंसिडेंट, सौ लोगों के ऊपर इल्ज़ाम था वो तो सीधे सौ लोग, सौ दो सौ लोग ऐसा कुछ बताया जा रहा था कि, लेकिन उसमें वो लड़की ही गलत प्रूफ हुई।
हाँ। नहीं उसमें देखे लोग भी गलत ही थे।
फिर भी
लोग भी गलत ही थे लेकिन वो लड़की भी सही प्रूफ नहीं हुई थी उसमें।
लोग गलत तो थे ही, लोग तो गलत ही है, लेकिन वो लड़की चाहती थी वो ऐसा करे, तो वो वही बात है, तो लड़की गलत हुई ना वहाँ पर।
हाँ। ऐसा करे वही वही।
तो वो बात ये है कि यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है क्या प्रॉपर्टी का कुछ केस हो सकता है या फिर I don't understand, या फिर ये रियल भी हो सकता है कि इनको सच में ऐसा असॉल्ट किया गया है।
हाँ।
भाई मेरा बहुत कन्फ्यूज़न हो रहा है और मैंने इस केस को इतना देखा भी नहीं है, ना स्टडी की इस पर। तो आप लोग बताना, आप लोगों को बेहतर पता होगा शायद।
लूँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा, मैं उसको ठीक कर लूंगी, वो मुझ पे हाथ नहीं उठाएगा, बच्चों के बाद वो नॉर्मल हो जाएगा। पर ये शादीशुदा आदमी बच्चे तो नहीं होते ना जिनकी तरबियत की जाए। जिनकी तरबियत करना, उनको ठीक करना उनकी बीवियों की जिम्मेदारी नहीं होती। लेकिन स्टिल जब तक वो अब्यूसिव साबित नहीं हो जाता ना, कोई जजमेंट पास नहीं करनी चाहिए।
सही है।
अब जहां तक नील दिखाने की बात है, एम्बर हर्ड ने भी तो नील दिखाए थे ना। अरे भाई वो एम्बर हर्ड वही है
हाँ
हाँ।
ना, वो जॉनी डेप की एक्स बुड्ढी, उसने भी तो नील दिखाए थे, बाद में पता चला कि वो फेक है। मतलब मेरा ये है कि इस दुनिया से मेरा भरोसा उठ चुका है।
एग्जैक्टली।
सही है।
मेरे सामने तो कोई जलते हुए कोयलों पे खड़ा होके बोलेगा ना कि मैं सच्चा हूँ तो मैंने उसका भी भरोसा नहीं करना। इस सारी खप में बच्चे रुल गए हैं। एक तो अम्मी अब्बा को ये इतना भी नहीं पता कि बच्चों के सामने आपस में लड़ाई नहीं करते, बच्चे फिर मेंटल इश्यूज लेके बड़े होते हैं। लेकिन हमारे तो घरों में अम्मी अब्बा ऐसे लड़ते थे जैसे बहुत सवाब का काम हो। चलो लड़ाई करना बच्चों को डैमेज तो करता ही करता है, लेकिन सोचो बच्चे अपनी माँ को पिटता हुआ देख रहे हो, अदालतों में जा रहे हो, अब्यूज अपनी आंखों से देख रहे हो। ये देखने से ना या तो वो बच्चे डर जाते हैं या फिर खुद बड़े होके अपने बाप जैसे अब्यूजिव बनते हैं।
ये बात तो सही है, जब किसी के घर में पेरेंट्स लड़ते हैं बच्चों के सामने तो वो बच्चों पे बहुत गलत असर होता है और उनकी मेंटल कंडीशन जो है वो उस पर भी असर पड़ता है। कहीं ना कहीं उनका जो ब्रेन है वो ग्रो नहीं हो पाता है आगे की चीज़ें अंडरस्टैंड करने के लिए।
हाँ।
लाइफ में उनका दिमाग वहीं लगा होता है और फिर वो डरते भी है लड़ाइयों से। कई लोग ऐसे होते हैं कि वो उल्टा और लड़ाकू बन जाते हैं, अलग अलग टाइप के असर होते हैं।
हाँ।
तो भाई ये चीज़ का डेफिनेटली सबको ध्यान रखना चाहिए।
और फिर अपनी औरतों को भी वैसे ही पीटते हैं जैसे उनका बाप पीटा करता था। मैं तो कहती हूँ कि किसी भी लड़के लड़की की शादी करवाने से पहले ना उनका एक कोर्स होना चाहिए जिसमें बच्चों की तरबियत की ट्रेनिंग दी जाए कि तुम दोनों ने बच्चों के सामने इंसान बन के रहना है, उनके सामने लड़ना नहीं है, उनको तालीम कैसी देनी है, तरबियत कैसी करनी है। जब तक दोनों लड़का लड़की उस कोर्स को पास नहीं कर लेते ना, उनकी शादी ना हो। भाई हम लोग तो नस्लों की नस्लें तबाह किए जा रहे हैं इस तरह से। Feroze Khan पर ये सब इल्जाम देख के ना मेरा दिल कुछ इसलिए भी दुखता है कि भाई साहब दीन इस्लाम की बातें बहुत करते हैं, which is a very good thing, बहुत अच्छी बात है, he is trying his best to use his influence in a positive way, लेकिन फिर ऐसे इस्लाम की बदनामी भी होती है। अगर तो इसने वाकई में उसको मारपीट की है ना, तो फिर <laughs> मुझे नहीं पता कि भाई साहब कौन सा मजहब पढ़ रहे हैं।
सही है।
बीवियों को तो इस्लाम में हकूक इतने ज्यादा हैं कि बंदा ज्यादती करने का सोच भी नहीं सकता। बातों का और
सही है।
एग्जैक्टली।
एक्शंस का डिफरेंस होना ना बहुत ज्यादा अलार्मिंग है। आजकल इनकी टच बटन की भी प्रमोशन हर जगह पे चलती हुई नजर आ रही हैं, जिसमें ये हल्के से भाई साहब मीठे भी बने हुए हैं, फिर रोमांस भी कर रहे हैं, डांस भी कर रहे हैं, सारा कुछ ही हो रहा है। मैंने कहा ना कि मेरे तो ब्रेन सेल्स भी
हाँ इनकी तो मूवी भी आ रही है।
टिच बटन।
मरते जा रहे हैं भाई, और आईक्यू तो मेरा इतना ज्यादा ड्रॉप हो गया है, मुझे लगता है माइनस ट्वेंटी पर पहुंच चुका है इस वीडियो के बाद। तुम बताओ तुम्हें क्या लगता है कि वाकई Feroze Khan ने ये रायता खुद फैलाया है, यहाँ पे जॉनी डेप और एम्बर हर्ड वाली स्टोरी है? मुझे अपने कमेंट्स नीचे बताओ। मैं तो।
आप लोग हमें भी बताना है क्या लगता है आप लोगों को। साथ में Feroze Khan की मूवी भी आ रही है टिच बटन, तो मुझे लगता है ऐसे टाइम पे ये चीज़ होना कहीं ना कहीं गलत होगा उनकी मूवी के लिए भी।
हाँ। हाँ।
और बता रहे हैं कि सारी इंडस्ट्री उनके ख़िलाफ़ हो गई है, तो कौन-कौन लोग उनके ख़िलाफ़ है, कौन-कौन उनके साथ है, ये भी बताना। उनके सेलिब्रिटी फ्रेंड्स कौन-कौन है। एक्स वाइफ के साथ अगर इन्होंने मारा पीटी करी है तो, तो गलत ही है यार। वैसे एक्स वाइफ है तो वो मिलते कहाँ होंगे, या फिर पहले का कोई चीज़ सामने लाई हो।
सही बात है, मेरे ख्याल से वो पहले की पुरानी बात अगर बोल रही होंगी तो फिर बात
अरे वो एक्स वाइफ वाला मैं जब समझ आया है, जो वो डिवोर्स इन्होंने दे दिया होगा ना, ऐसे डिवोर्स तलाक तलाक बोल के, तो वो वाला मैटर है।
हाँ।
मतलब ऐसा डिवोर्स हो गया होगा, उसके बाद उन्होंने इन पे केस वेस करा होगा और इस तरह की ब्लेम लगाए होंगे।
सही बात है, हो सकता है।
क्योंकि
हो सकता है वैसे सना इस बकेट ने जो बात करी, सना इस बकेट को भी किसी चीज़ पे बिलीव नहीं है, ना उन्होंने Feroze Khan की साइड ली, ना उन्होंने उनकी वाइफ की साइड ली, क्योंकि केसेस ही ऐसे हो रहे हैं यार कि बहुत सारे ऐसे मामले हो जाते हैं कोई यकीन नहीं कर सकते।
किसी पे आप यकीन नहीं कर सकते हो भाई, आजकल केस उल्टे ही पड़ रहे हैं। जो, जो विक्टिम बना हुआ है ना वही क्रिमिनल निकलता है एंड में, तो वो कुछ नहीं कह सकते आजकल केस का, किसी भी चीज़ पे कोई भरोसा ही नहीं रहा।
उल्ट हाँ वही। सही बात है।
वैसे हर केस की मैं तो ये कहूँगा कि अच्छे से तहकीकात होना चाहिए और जो दोषी है ना उसमें उसी को सज़ा मिलना चाहिए, और इसमें भी यही होना चाहिए।
चाहिए।
अब मुझे Feroze Khan को देख के कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि यार वो बहुत अच्छे हैं, लेकिन कभी-कभी उनको देख के ये भी लगता है कि वो शॉर्ट टेम्पर्ड, उनको जल्दी गुस्सा भी आ जाता है। तो पता नहीं भाई, मैं तो कुछ ही नहीं कह सकता।
देखो हम पर्सनली तो किसी को जानते नहीं हैं।
हाँ, पर्सनली हम किसी को नहीं जानते। तो आप लोग बताना इसमें आपका क्या क्या कहना है। वैसे इसमें एक बात इन्होंने ये अच्छी कही कि शादी होती है किसी की भी तो उनका पहले एक वो होना चाहिए कोर्स, जिसमें उनको सारी चीज़ें बताई जाए, सारी चीज़ें बताई जाए।
कोर्स होना चाहिए कि बच्चों के सामने आपको कैसे बिहेव करना है। हम्म।
हाँ, तो वो होना चाहिए डेफिनेटली, सबके साथ होना चाहिए, सेलिब्रिटी हो या फिर आम इंसान हो, सबके साथ होना चाहिए। फिलहाल आप बताओ आपका क्या कहना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then make love not war.
Till then make love not war.